Hello viewers, this is Priya. Today we will start class 9 geography chapter 3 drainage. तो let's start.
Drainage word आपने पहले भी सुना होगा, तो पहले जो सुना है आपने ड्रेनेज वर्ड के बारे में वो ये सुना होगा कि जैसे कोई गटर होता है उसमें पानी जाता है तो उस जो वाटर का सिस्टम है उसे बोला जाता है ड्रेनेज, या नाला या नाली, इन सब चीज़ों को बोला जाता है ड्रेनेज। लेकिन इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि जो रिवर सिस्टम होता है किसी भी एरिया को उसे बोला जाता है ड्रेनेज। तो इस चैप्टर में मैं जब भी ड्रेनेज वर्ड का यूज़ करूँगी तो आप समझ जाना मैं उस एरिया के रिवर सिस्टम की बात कर रही हूँ। बहुत सारी रिवर जैसे कि इस साइड से आ रही हूँ और इस साइड से फ्लो कर रही है और यहाँ आके सारी रिवर ये मिल रही है। इसके बाद मिलने के बाद ये फ्लो होते होते ओशियन में, जैसे ये ओशियन है हमारा ओशियन, ठीक है, इसमें मर्ज हो रही है, इसमें आ रही है, तो इस सिस्टम को बोला जाता है, इस वाले एरिया को बोला जाएगा ड्रेनेज बेसिन, क्योंकि यहाँ पे सारी रिवर्स आके मिक्स हो रही है। तो आपको ये भी पता चल चुका है कि ड्रेनेज बेसिन क्या होता है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं वाटर डिवाइड। यहाँ पे देखो फिगर भी दी हुई है वाटर डिवाइड की। देखो जैसे कि यहाँ से ना वाटर आ रहा है तो कुछ वाटर यहाँ चले जाएगा और कुछ वाटर यहाँ चले जाएगा, तो वाटर जो है डिवाइड हो गया है। कुछ स्ट्रीम ए में चले गया है, इसे स्ट्रीम ए बोला गया है, और कुछ स्ट्रीम बी में चले गया है पानी। यहाँ पे देखो डेफिनेशन भी दी हुई है वाटर डिवाइड की कि any elevated area, elevated area देखो इसको बोला गया है जो वाटर डिवाइड करे ना जैसे, तो ये कोई माउंटेन भी हो सकता है, कोई अपलैंड भी हो सकता है, ठीक है। तो ये एरिया सेपरेट कर रहा है टू ड्रेनेज बेसिन में इसको, ठीक है। एक यहाँ पे स्ट्रीम ए और एक ये स्ट्रीम बी हो गई, तो टू पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है ना इसको, तो इसे ही बोला जाता है वाटर डिवाइड। वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट ड्रेनेज बेसिन है अमेज़न रिवर। देखो ये फिगर मैंने अलग से ली है, ये बुक में नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी सारी रिवर आके मर्ज हो रही हैं। तो ये पूरा जो बेसिन है इसे बोला गया है Amazon basin. Amazon basin India में नहीं है, ये साउथ अमेरिका में है। तो यहाँ पे आप मैप से ही पहचान गए होंगे कि साउथ अमेरिका का मैप है। ड्रेनेज सिस्टम्स इन इंडिया, अब इंडिया में ड्रेनेज सिस्टम कैसा है वो हम देखेंगे, वो भी डिटेल में। Indian rivers two major group में डिवाइडेड है, Himalayan rivers and peninsular rivers. Himalayan rivers में हम जो हिमालय के पास में रिवर्स हैं इनके बारे में पढ़ेंगे हम, और पेनिनसुलर रिवर में हम ये वाला जो एरिया है पूरा इसके बारे में पढ़ेंगे कि यहाँ पे कौन कौन से रिवर है जो वाटर के साथ है। देखो यहाँ वाटर है, यहाँ भी वाटर है और यहाँ पूरे में वाटर है ना, तो वाटर के आसपास वाले एरिया को बोला जाता है, जो ये वाला पूरा एरिया है पेनिनसुलर। तो इसमें कौन कौन से रिवर है वो हम पढ़ेंगे। तो टू टाइप के रिवर सिस्टम है इंडिया के, हिमालयन और पेनिनसुलर।
सबसे पहले हम पढ़ेंगे हिमालयन रिवर्स के बारे में। देखो जो हिमालयन रिवर्स होती है ना, उनमें पानी पूरे साल भर रहता है, तो इसे बोलते हैं पेरिनियल। तो पेरिनियल रिवर्स होती है यहाँ पर कि कभी पानी ख़त्म ही नहीं होता, क्योंकि यहाँ की रिवर्स में पानी रेन से आता है और जो बहुत बड़े बड़े माउंटेन्स होते हैं ना, उनमें जो स्नो होती है वो मेल्ट हो के पानी की फॉर्म में, वाटर के फॉर्म में रिवर में आ जाती है। तो वाटर तो कभी ख़त्म हो ही नहीं सकता यहाँ पे। हिमालय की टू मेजर रिवर्स हैं, the Indus and the Brahmaputra. इसको मैं आपको मैप में दिखाती हूँ। देखो ये है हिमालय वाला पार्ट। अब यहाँ पे ये जो रिवर दिख रही है ये है इंडस रिवर। यहाँ पे देखो लिखा भी है ये इंडस रिवर। और ब्रह्मपुत्रा यहाँ से स्टार्ट होती है और देखो ये आ गई इंडिया में इस साइड, ये वाला पार्ट जो है ब्रह्मपुत्रा का है। तो ये है हमारी इंडस रिवर और यहाँ पे है ये ब्रह्मपुत्रा रिवर। हिमालयन रिवर जो होती है वो लॉन्ग कोर्सेज, लॉन्ग कोर्सेज मतलब लंबा रास्ता तय करती हैं। इस फिगर में आप देख सकते हैं जॉर्ज की फिगर है। जॉर्ज मतलब होता है कि जैसे यहाँ पर ये हिमालय है और यहाँ पे हिमालय है और इसके बीच में से रिवर जा रही है, देखो इसको कट करते हुए, ठीक है। तो इन दोनों हिमालय के बीच में से रिवर जा रही है, इसको बोलेंगे हम जॉर्ज। तो अब ये जो रिवर्स हैं ये क्या करती हैं कि अपने साथ साथ है ना सिल्ट और सैंड, मतलब जो मिट्टी वगैरह होती है वो पानी के साथ साथ बहकर चली आती है। मिडल और लोअर कोर्सेज में जो रिवर्स होती है वो मेंडर्स, ऑक्सबो लेक ये सब क्रिएट करती है। देखो मैं आपको फिगर से बताती हूँ। यहाँ पर आप इस फिगर में देख सकते हैं ये सोर्स ऑफ रिवर है, यानी कि पानी यहाँ से स्टार्ट हुआ है आना, तो ये हो गया पूरा अपर कोर्स, ये मिडल कोर्स और इसके लास्ट में जो है ये लोअर कोर्स। इसको थ्री पार्ट में से डिवाइड कर दिया गया है। कोर्स यहाँ पे पानी के बहाव को बोला गया है, जो पानी बह रहा है ना इसको बोला गया है। तो देखो यहाँ से स्टार्ट हुई रिवर, ऐसे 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 आई, तो अब ये जो ये वाला एरिया होता है ना, यहाँ पर जैसे ये बैंड हो रही है तो इसको बोलते हैं मेंडर्स। देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है मेंडर्स। और यहाँ पे देखो कुछ एरिया जो है वो छूट गया है, तो रास्ता पानी ने इधर से कुछ ऐसे बना लिया है, तो इतना पानी छूट गया तो इसको बोलेंगे हम ऑक्सबो लेक। लास्ट में पानी जाते जाते बहते बहते सीधा ओशन में मिल जाता है। तो यहाँ पर ये देखो डेल्टा फॉर्म कर रहा है, ये वाला जो है ना, ये वाला जो पार्ट है आपको मैं एकदम क्लियर होके दिखाती हूँ। ये देखो क्लियरली दिख रहा है यहाँ पर ये डेल्टा बन रहा है, तो इसे बोलते हैं हम डेल्टा। तो डेल्टा हमेशा लोअर कोर्स में बनता है। अब बात करते हैं हम पेनिनसुलर रिवर्स की। तो देखो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि हिमालयन रिवर और पेनिनसुलर रिवर में क्या डिफरेंस है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पेनिनसुलर रिवर्स होती है वो सीजनल होती है, ऐसा नहीं है कि उसमें पूरे साल भर पानी हो। लेकिन हिमालयन रिवर थी वो मैंने आपको बताया था कि वो पेरिनियल होती है, उनमें पूरे साल भर पानी रहता है। तो जो पेनिनसुलर रिवर्स होती हैं उनमें ना पानी भी कम हो जाता है रिवर में कभी कभी, जैसे कि बहुत ज़्यादा धूप है या फिर समर का सीज़न है, उस टाइम ना नदियाँ सूख भी जाती हैं इसमें। और ये जो पेनिनसुलर रिवर्स होती हैं ये शॉर्टर कोर्सेज मतलब कि छोटे रास्ते को तय करती हैं, और शैलोअर मतलब कि जो रिवर की गहराई होती है वो बहुत कम होती है।
तो कम कम रास्ता तय करती हैं ये और कम गहराई होती है इसमें। लेकिन हिमालयन रिवर में हमने भी देखा था कि वहाँ पर लॉन्गर कोर्सेज मतलब कि लंबा रास्ता तय करते हैं और वो बहुत ज़्यादा डीप भी होती है, अगर उसमें डूब गए तो बेटा बच नहीं पाओगे। कुछ जो रिवर्स है वो सेंट्रल हाईलैंड्स से फ्लो होती हुई वेस्ट की साइड जाती है। देखो मैं आपको मैप में दिखाती हूँ। और कुछ जो है वेस्टर्न घाट से लेकर बे ऑफ बंगाल तक जाती है। देखो जैसे ये है, ये देखो ये रिवर्स है, और देखो ये रिवर देखो बे ऑफ बंगाल की साइड जा रही है। यहाँ पर ये भी गोदावरी भी, यहाँ से कावेरी भी वेस्ट साइड में जा रही है। तो वेस्टर्न घाट से होते हुए ये बे ऑफ बंगाल में जाती हैं। द हिमालयन रिवर्स, अब हम इसको बहुत डीप में पढ़ेंगे। तो थ्री मेजर रिवर्स है हिमालयन की, the Indus, Ganga and Brahmaputra. मैं आपको मैप में दिखाती हूँ ये तीनों रिवर्स। देखिए ये है इंडस, यहाँ से होते हुए जा रही है, देखो ये रही इंडस, और ये है ब्रह्मपुत्र रिवर, और गंगा रिवर है हमारी यहाँ पे। ये देखो फ्लो होते हुए आ रही है ये ऐसे, और ये ऐसे फ्लो होते हुए आ रही है ब्रह्मपुत्र, और जो इंडस है वो ऐसे। अब ये रिवर बहुत लंबी लंबी होती है, तो इसमें ना छोटी छोटी जो रिवर्स होती है वो भी आके मिलती है, तो इन्हें बोला जाता है ट्रिब्यूटरीज। जो छोटी छोटी जो रिवर्स है वो आके मिल रही है ना, उन सभी रिवर्स को बोला जाएगा ट्रिब्यूटरी, कि ये गंगा की ट्रिब्यूटरी है, ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी है, इंडस की ट्रिब्यूटरी है। उसको हम और अच्छे से पढ़ेंगे अभी डिटेल में। हाँ, तो ये जो इंडस, गंगा और ब्रह्मपुत्र मैंने बताई है आपको, ये बहुत लॉन्ग रिवर्स होती हैं, और इनमें जो छोटी छोटी जो रिवर्स आती हैं मिलती हैं, तो इस सिस्टम को बोला जाता है रिवर सिस्टम। इंडस रिवर जो है वो चाइना में जो तिब्बत वाला एरिया है, देखो तिब्बत यहाँ पे लिखा है ना ये, तो इस एरिया में मानसरोवर लेक है, वहाँ से ये ओरिजिनेट होती है, राइज होती है धीरे धीरे कर कर फिर ये लद्दाख वाले एरिया में, जो इंडिया में लद्दाख वाला एरिया है वहाँ पर एंटर करती है। आपको एक और चीज़ याद रखनी है कि देखो जब ये इंडिया में एंटर कर रही है ना, तो ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, वेस्ट की साइड को जा रही है ना, तो इसे वेस्ट फ्लोइंग बोलेंगे। तो ये यहाँ पर ना एक पिक्चर्स क्यों जॉर्ज, जॉर्ज मतलब होता है कि एक बहुत ही सुंदर सीनरी, बहुत जैसे कि नदियाँ बह रही हैं दो माउंटेन के बीच में, तो इस टाइप का सीन बनाती है ये, बहुत ही प्यारा सा। इस रिवर में बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज भी आके मिलती हैं कश्मीर वाले रीजन पे। तो यहाँ पर बताया गया है, आप ऊपर देखेंगे अभी, आ, मैं आपको दिखा दूंगी। तो जो ट्रिब्यूटरीज है उसके नेम है जास्कर, नुब्रा, श्योक, हुंजा। अब ये जो इंडस रिवर है ये धीरे धीरे करके बालिस्तान और जो गिलगिट वाला एरिया है वहाँ से जाते जाते माउंटेन है जो एटॉक माउंटेन है वहाँ पे इमर्ज होगी। तो यहाँ पर है ना देखो इसकी काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरीज भी हैं, मतलब बहुत सारी जो रिवर्स हैं यहाँ पंजाब वाले एरिया से आती हुई, देखो झेलम, चिनाब, रवि, ब्यास, ठीक है, तो ये सारी इमर्ज होके इंडस में मिल जाएंगी। यहाँ पर मैं आपको एक बार सर्कल करके दिखा देती हूँ कौन कौन से रिवर्स हैं, कौन कौन से ट्रिब्यूटरीज है इस रिवर की। तो ये जो इंडस रिवर है इसके ट्रिब्यूटरीज हैं सतलुज, रावी, झेलम, झेलम और ये ब्यास। ये सारी रिवर फ्लो होते हुए इस पॉइंट पे आके इंडस रिवर से मिलेंगी। ये जितनी भी ट्रिब्यूटरीज हैं ये पाकिस्तान में आके मिल रही हैं। देखो ये पाकिस्तान वाला एरिया है ना, तो ये रिवर फ्लो होते होते साउथ की साइड में जा रही है और ये अरेबियन सी में मिल जाएगी। तो यहाँ से फ्लो करते हुए आई और ये है हमारा अरेबियन सी। तो अब आप देखिए, ये सारा कुछ मैंने आपको मैप में बता दिया है कि जो इंडस रिवर है वो तिब्बत से राइज होती है और लद्दाख वाले एरिया में आती है। उसके बाद जो वहाँ पे ट्रिब्यूटरीज होती है उसकी जो झांस्कार, नुब्रा, श्योक, हुंजा होती है, ठीक है। लेकिन इससे जो इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है वो है द सतलुज, ब्यास, रावी, चेनब और झेलम। तो इंडस की ये वाली जो ट्रिब्यूटरीज है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये सारी ट्रिब्यूटरीज पाकिस्तान में जाके मिलती हैं, ये भी हमने देख लिया। ये जो इंडस प्लेन है वो बहुत जेंटल स्लोप बनाता है और इसकी टोटल लेंथ होती है 2900 किलोमीटर। इंडस वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रिवर्स में से एक है। इंडिया में इस रिवर का बहुत ही कम एरिया है, जैसे कि लद्दाख, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब वाले एरिया में है, वो भी ओनली थर्ड पार्ट। बाकी सारा जो एरिया है वो पाकिस्तान में कवर कर रही है रिवर, मतलब पाकिस्तान में ज़्यादा एरिया कवर कर रही है रिवर। इंडस वाटर ट्रीटी 1960, 1960 में एक ट्रीटी हुई थी, एक समझौता हुआ था, उसमें ये बोला गया था कि ओनली 20% इंडिया यूज़ कर सकती है इस वाटर को। ये जो इंडस रिवर है ना, इसका वाटर बस 20% यूज़ कर सकते हैं, वो भी पंजाब, हरियाणा और राजस्थान वाले एरिया में इरिगेशन के लिए, सिंचाई के लिए, एग्रीकल्चर के काम के लिए। अब हिमालय की नेक्स्ट रिवर के बारे में हम पढ़ेंगे, the Ganga river system.
Ganga river Bhagirathi और अलकनंदा को मिलके बनाती है। देखो मैं आपको मैप में दिखाती हूँ, ये भी गंगोत्री ग्लेशियर यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ से जो भगीरथी है रिवर, मतलब पानी है, अ, भगीरथी का, और यहाँ से अलकनंदा, तो यहाँ पर ये दोनों रिवर आके जब मिलती है ना, तो ये गंगा रिवर बनाती हैं। तो आपको ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पता चल गई होगी कि जो गंगा रिवर है वो दो रिवर को मिलके बनी है, भगीरथी और अलकनंदा, और ये दोनों मिलते हैं देवप्रयाग में आके। देवप्रयाग उत्तराखंड में है, तो यहाँ पे आके मिले ये दोनों रिवर्स तो बन गई गंगा। देखो गंगा, देखो यहाँ पर ऐसे फ्लो करते हुए फिर आगे जा रही है। हरिद्वार में जो गंगा है वो माउंटेन से होते हुए प्लेन की साइड में जाती है, प्लेन वाले एरिया की साइड में जाती है। यहाँ पे आपको फिगर भी दी हुई है, भगीरथी और जो अलकनंदा है वो दोनों मिलके यहाँ पे गंगा बना रही है। देखो ये वाला जो एरिया है गंगा वाला एरिया है। गंगा की बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज है, जैसे कि यमुना, घाघर, गंडक, कोसी, ये मैं आपको मैप में दिखाती हूँ। गंगा रिवर देखो ऐसे ही फ्लो कर रही है इस वाले डायरेक्शन में। अब जो गंगा की ट्रिब्यूटरीज हैं वो है यमुना, यमुना आके मिल रही है गंगा में, और घाघर और गंडक, और यहाँ पे है ये कोसी। तो ये सारी इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, यमुना, घाघर, गंडक और कोसी। यमुना रिवर यमुनोत्री ग्लेशियर से राइज होती है जो कि हिमालय में है। देखो यहाँ से राइज हो रही है, हिमालय में यमुनोत्री ग्लेशियर है, वहाँ से राइज होते हुए ये निकलते हुए यहाँ जा रही है और ये गंगा के पैरेलल है। देखो पैरेलल पैरेलल चल रही है ना दोनों, यहाँ पे गंगा है, ये वाली गंगा रिवर है और ये यमुना रिवर है। और राइट में फ्लो होते होते, ये राइट साइड है ना, देखो राइट में फ्लो होते होते ये गंगा से आगे जाके मिल रही है इस वाले एरिया में, इलाहाबाद है ये। लेकिन जो घाघरा, गंडक और जो कोसी है वो नेपाल हिमालय से राइज होती है और राइज होने के बाद जब वो यहाँ पे बह कर आती है तो गंगा से इस वाले एरिया में आके मिल जाती है। अब इन सारी रिवर में ना फ्लड आ जाता है, तो फ्लड की वजह से बहुत सारी मिट्टी वगैरह अपने साथ लेकर आते हैं। जब ये अपने साथ मिट्टी वगैरह लेकर आते हैं तो ये जो प्लेन वाला एरिया है ना, यहाँ पर काफ़ी अच्छी सॉइल आ जाती है इस वजह से, और एग्रीकल्चर का काम बहुत अच्छा हो जाता है यहाँ पर। तो इस पैराग्राफ में देखो यही बताया हुआ है कि जो नॉर्दर्न प्लेन है वहाँ पर ये बहुत अच्छी कर देती है सॉइल, लेकिन देखो फ्लड की वजह से ना काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी होगा, लोगों के घर टूट जाएंगे ज़्यादा फ्लड आएगा तो, है ना। तो नुकसान भी है यहाँ पर और फ़ायदा भी है। पेनिनसुलर अपलैंड से जो मेन ट्रिब्यूटरीज आती है गंगा में वो है चंबल, बेतवा और सोन। देखो ये हमारी गंगा रिवर फ्लो कर रही है, ठीक है, और ये वाला जो एरिया है ना ये है पेनिनसुलर अपलैंड। तो यहाँ से कौन सी रिवर जा रही है वो हमें देखना है। तो यहाँ से जा रही है चंबल रिवर जो कि गंगा में जाके मिल रही है, और बेतवा और यहाँ पे सोन। तो ये थ्री ट्रिब्यूटरीज हैं जो कि पेनिनसुलर अपलैंड से जा रही हैं और गंगा में इमर्ज हो रही हैं, मिल रही हैं। ये ट्रिब्यूटरीज सेमी एरिड एरिया से आती हैं। एरिड मतलब होता है जो सूखा डेजर्ट वाला एरिया होता है, और सेमी एरिड होता है जहाँ पे थोड़ा बहुत पानी होता है। तो इस वजह से ये शॉर्टर कोर्सेज मतलब छोटे-छोटे रास्ते तय करती हैं, लंबे रास्ते तय नहीं कर पाती हैं, क्योंकि इन रिवर्स में पानी कम होता है। जब ये रिवर गंदी हो जाती हैं तो गवर्नमेंट इनको साफ भी करवाते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक प्रोग्राम लिखा हुआ है, द नमामि गंगे प्रोग्राम। जून 2014 में यूनियन गवर्नमेंट ने फ्लैगशिप प्रोग्राम चलाया, क्योंकि ना देखो पॉल्यूशन इतना ज़्यादा है और लोग है ना रिवर को गंदा भी करते रहते हैं, उसमें कूड़ा करकट डालते रहते हैं। वैसे ऐसा नहीं करना चाहिए, आप लोग तो मत करना, और अगर आपको कोई दिखे भी ऐसा करते हुए तो उसको भी रोकना है। ये कोई अच्छी बात थोड़ी ना है कि हम अपनी रिवर को गंदा करें। तो ऐसे ही लोगों ने गंगा रिवर को इतना गंदा कर दिया है, कुछ तो पॉल्यूशन की वजह से गंदा हो गया और कुछ लोग गंदा कर रहे हैं उसको। इसलिए गवर्नमेंट को गंगा रिवर को साफ भी करवाना पड़ता है टाइम टू टाइम। गंगा में राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज और लेफ्ट बैंक जो ट्रिब्यूटरीज है वो सारी मिलने के बाद ईस्ट की साइड जाती है फरक्का वाले एरिया में, जो कि वेस्ट बंगाल में है। तो देखो गंगा में यहाँ यहाँ से देखो ट्रिब्यूटरीज आ रही है, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज और राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज मिलने के बाद धीरे धीरे करके वेस्ट बंगाल वाले एरिया में यहाँ पे देखो डेल्टा बना रही है।
ठीक है, तो ये नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है गंगा का जहाँ पे डेल्टा बना रही है और ये वेस्ट बंगाल में है। गंगा जब देखो यहाँ पर नीचे की साइड में आ रही है तो इसका नाम है ना यहाँ पे आके चेंज हो जाएगा गंगा रिवर का, भगीरथी हुगली हो जाएगा। तो ये एक डिस्ट्रीब्यूटरी है। ट्रिब्यूटरी मतलब होता है जैसे कि यहाँ पर छोटे छोटे ट्रिब्यूटरीज, छोटी छोटी रिवर मिल रही थी आके गंगा में, तो ये होगी ट्रिब्यूटरी क्योंकि मिल रही है। और जब रिवर से, गंगा रिवर से निकल रही है, रिवर हट रही है, तो उसे बोलते हैं हम डिस्ट्रीब्यूटरी। तो गंगा रिवर से रिवर जा रही है, हट रही है, तो ये भगीरथी हुगली के नाम से पहचानी जाएगी इस वाले एरिया में। और गंगा जो रिवर है वो बांग्लादेश वाली साइड में भी जा रही है। जब बांग्लादेश में जा रही है तो इस साइड से ब्रह्मपुत्र रिवर आ रही है, देखो तो यहाँ पे दोनों रिवर मिल रही हैं, तो इस रिवर को बोला गया है मेघना। ब्रह्मपुत्र रिवर और गंगा रिवर है ना धीरे धीरे करके यहाँ पर वेस्ट बंगाल वाले एरिया में भी आ रही है, तो यहाँ पर ये बना रहे हैं डेल्टा और इसे बोला जाता है सुंदरबन डेल्टा। तो यहाँ पे इस पैराग्राफ में यही लिखा हुआ है कि जो भगीरथी हुगली है वो डिस्ट्रीब्यूटरी है गंगा की। डिस्ट्रीब्यूटरी मतलब मैंने आपको बता दिया, जैसे कि अगर कोई एक मेन रिवर है उसमें अगर बहुत सारी रिवर आके मिल रही है तो ये होता है ट्रिब्यूटरी, और अगर एक मेन रिवर है वहां से बहुत सारी रिवर जा रही हैं तो उसे बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटरी। तो यहाँ पे मिल रही हैं और यहाँ पे ये हट रही हैं, छोड़ रही हैं मेन रिवर को कि हमें नहीं रहना तुम्हारे साथ। यहाँ पे देखो यही बताया हुआ है कि जो ब्रह्मपुत्र और गंगा रिवर मिलती हैं बांग्लादेश में उसे मेघना बोला जाता है, और जब ये दोनों रिवर मिलके वेस्ट बंगाल वाली साइड में आती हैं तो ये सुंदरबन डेल्टा बनाती हैं। सुंदरबन डेल्टा जो नेम है ना वो सुंदरी ट्री से बना है, और यहाँ पर ना रॉयल बंगाल टाइगर का होम है, घर है। यहाँ के टाइगर को बोला जाता है royal Bengal tiger. Ganga river की जो लेंथ है वो है 2500 किलोमीटर। आप 3 पॉइंट फिगर में भी देख सकते हैं, मतलब जो मैप है ना, देखो यहाँ पर मैप में भी दिखाया हुआ है। देखो ये जो लेंथ है पूरी गंगा रिवर की वो 2500 है। गंगा रिवर जो इंडस और गंगा रिवर निकल रही है ना, उसके बीच में वाटर डिवाइड है, वो अंबाला वाला एरिया है। देखो यहाँ पर मैं आपको मैप में दिखाती हूँ। यहाँ पे देखो ये इंडस रिवर निकल रही है और यहाँ पर ये गंगा रिवर निकल रही है, तो इसको ये वाटर डिवाइड कर रहा है, इधर और इधर डिवाइड हो रहा है ना देखो पानी, तो इस वाले एरिया को बोला जाएगा अंबाला। तो अंबाला से लेकर सुंदरबन तक ये 1800 किलोमीटर का रास्ता तय करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ना काफ़ी सारे स्लोप भी हैं। स्लोप मतलब होता है जैसे कि आप इस टाइप का होता है देखो स्लोप, तो जो स्लोप है उसकी जो हाइट होती है वो 300 मीटर होती है। मतलब कि जो गंगा रिवर के आसपास जो भी स्लोप बनेंगे वो उनकी हाइट होगी 300 मीटर्स। तो ज़्यादा बड़े बड़े स्लोप तो होते नहीं है, इस वजह से जो रिवर होती है वो ऐसे ऐसे बहते हुए जाती है, मतलब मेंडर्स बनाती है। मेंडर्स ये वाला एरिया होता है ना, इस वाले एरिया को बोलते हैं मेंडर्स, तो मेंडर्स बनाते हुए जाती है रिवर। नेक्स्ट हिमालय की रिवर है the Brahmaputra river system. Brahmaputra river Tibet से निकलती है, चाइना में है तिब्बत। देखो यहाँ से राइज हो रही है ब्रह्मपुत्र रिवर, निकल रही है यहाँ से, तो ये ना ईस्ट ऑफ मानसरोवर लेक है इस साइड। ब्रह्मपुत्र देखो यहाँ से राइज हो रही है और इंडस भी यहाँ से इसके पास में से राइज हो रही है और सतलुज भी देखो यहीं से। तो ये जहाँ से इंडस और सतलुज राइज होती है, निकलती है रिवर, वहीं से उसी के पास में ही एक मानसरोवर लेक है। तो मानसरोवर लेक के ईस्ट साइड से ये फ्लो हो रही है ब्रह्मपुत्र और फ्लो होते होते इस डायरेक्शन में आ रही है। अगर इंडस रिवर से कंपैरिजन किया जाए तो ये काफ़ी लंबी होती है उससे। देखो, क्योंकि देखो यहाँ से फ्लो रही कितनी दूर तक आ रही है ना ये। हमें पता है कि यहाँ पर पूरा हिमालय है, तो हिमालय से ही पैरेलल चल रही है। देखो यहाँ पे पैरेलल चल रही है ना, ये हिमालय वाला एरिया है और यहाँ पर ये ब्रह्मपुत्र रिवर है। अब धीरे धीरे करके ये इंडिया में एंटर करेगी। तो यहाँ पे जैसे ही ब्रह्मपुत्र रिवर पहुँचेगी, यहाँ पे ना नामचा बारवा करके एक जगह है, यहाँ से जैसे यू टर्न लेगी रिवर वैसे ही इंडिया में एंटर कर जाएगी। अब इंडिया में ये वाला एरिया है अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश में पहले एंटर करती है ब्रह्मपुत्र रिवर। अब जब इंडिया में एंटर करेगी ब्रह्मपुत्र रिवर तो यहाँ पे और भी काफ़ी सारी रिवर हैं जो कि इसमें जाके मिलेंगी, ब्रह्मपुत्र रिवर में जाके मिलेंगी। तो जो ब्रह्मपुत्र है उसकी ट्रिब्यूटरीज हैं दिहांग, देखो यहाँ पे लिखा है दिहांग, लोहित, ठीक है, ऐसे ही एक और है दिबांग। तो और भी काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरीज है। जब जो ब्रह्मपुत्र रिवर है देखो फ्लो करते करते ऐसे आएगी, आसाम वाले एरिया में भी आएगी, तो आसाम में भी काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरीज है। तो ये सब कुछ मैंने अब आपको मैप से बता दिया है कि जो इंडस रिवर है उससे ज़्यादा लंबी है ब्रह्मपुत्र रिवर, और जो नामचा बारवा जगह है वहाँ से यू टर्न लेती है तब जाके इंडिया में एंटर करती है ब्रह्मपुत्र रिवर, और अरुणाचल प्रदेश में सबसे पहले आती है, फिर धीरे धीरे करके आसाम वाले एरिया में जाती है। ब्रह्मपुत्र रिवर को तिब्बत में बोला जाता है जैंगपो और बांग्लादेश में जमुना के नाम से बोला जाता है। जब ब्रह्मपुत्र रिवर ना तिब्बत से आ रही होती है ना तो उसमें ना बहुत ही कम पानी होता है, क्योंकि वो जो एरिया होता है बहुत ड्राई और कोल्ड एरिया होता है। इस वजह से सिल्ट मतलब जो मिट्टी रेत होती है वो भी उसके साथ बहुत ही कम आती है। लेकिन जैसे ही इंडिया में एंटर करते हैं तो इंडिया वाला जो एरिया है ना जहाँ पे एंटर करती है ब्रह्मपुत्र रिवर, वहाँ पे बहुत ज़्यादा रेनफॉल होती है। तो यहाँ आते ही इस नदी में, इस रिवर में इतना पानी भर जाता है कि बस पूछो मत कि बहुत सारा सिल्ट, रेत, मिट्टी ये अपने साथ बहा के ले आती है। The Brahmaputra has a braided channel. अब देखो यहाँ पर है ना क्या होता है कि अब ये बहुत ज़्यादा पानी लेकर आ रही है ऐसे ऐसे, तो अब ये क्या करेगी कि कुछ यहाँ पर एक एरिया है उसकी इस साइड से आएगी, ठीक है, कुछ इस साइड से आएगा पानी, कुछ इस साइड से आएगा, तो एक तरीके से ना ये आइलैंड बना लेंगे। आइलैंड आपको पता ही होगा, कोई भी ऐसा एरिया जो चारों साइड से वाटर से घिरा हुआ होता है, यानी कि चारों साइड उसके वाटर होता है, उसे बोलते हैं आइलैंड। तो यहाँ पर ना इस वजह से आइलैंड बन जाता है, तो बहुत सारे रिवर एंड आइलैंड बन जाते हैं यहाँ पर। यहाँ पे हमें एक क्वेश्चन भी दिया हुआ है, do you remember the name of the world's largest river and island formed by the Brahmaputra. तो मैं आपको हिंट देती हूँ, एम से स्टार्ट है नेम, ठीक है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि क्या नेम है उस आइलैंड का जो ब्रह्मपुत्रा में सबसे लार्जेस्ट है, ब्रह्मपुत्र रिवर से बनाती है जो।
हर साल जब भी रेनी सीजन होता है तो ब्रह्मपुत्र रिवर ओवरफ्लो होने लगती है, इतना ज़्यादा पानी भर जाता है उसमें। इस वजह से डिवास्टेशन मतलब लोगों का नुकसान होने लगता है, फ्लड आ जाता है असम और बांग्लादेश वाले एरिया में। ब्रह्मपुत्र रिवर में अब देखो जहाँ पे ज़्यादा पानी आएगा, ज़्यादा जैसे फ्लड की कंडीशन हो जाएगी, तो वो रिवर सिल्ट, सिल्ट जैसे रेत हो गई, मिट्टी हो गई, इसको ज़्यादा इकट्ठा करेगी, डिपॉजिट करेगी। और जो उनके चैनल होते हैं वो भी शिफ्ट होते रहते हैं। चैनल जैसे कि सपोज यहाँ से रिवर ये फ्लो कर रही है, अब ये और ज़्यादा ओवरफ्लो करने लगी, तो यहाँ पर कोई एक एरिया है, इसके इस साइड से भी जाएगी, जाएगा पानी, इस साइड से भी जाएगा पानी। तो जो, अ, रि-, मिट्टी आ रही है पानी के साथ साथ, जो रेत आ रही है वो थोड़ी इधर भी शिफ्ट होती जाएगी, इधर भी शिफ्ट होती जाएगी, और बहुत ज़्यादा अमाउंट में यहाँ से सिल्ट आएगा। सिल्ट हम रेत को बोलते हैं। तो इतना ज़्यादा रेत आएगा कि ये जो है ना अपने रास्ते बदलती रहेगी। अब जैसे यहाँ पर बहुत ज़्यादा रेत भर गया, इधर पूरे में मिट्टी मिट्टी हो गई, तो फिर ये यहाँ से फ्लो करेगी। ला तो ये अपने साथ ही रही है बहुत सारी मिट्टी, लेकिन यहाँ पे जमा हो जाएगी मिट्टी तो ये फ्लो नहीं कर पाएगी, तो ये थोड़ा इस साइड से आएगी। तो इस तरीके से चैनल चेंज करती रहती है। चैनल मतलब अपना जो एरिया है वो बदलती रहती है। अब हिमालयन रिवर के बारे में तो हमने अच्छे से पढ़ लिया, अब हम पेनिनसुलर रिवर्स के बारे में भी पढ़ लेते हैं, नहीं तो पता लगा कि पेनिनसुलर रिवर्स हमसे बुरा मान गई कि तुम तो बस हिमालयन रिवर के पीछे ही पड़े हो, हमारे बारे में तो तुम सोच ही नहीं रहे हो, हमारी रिवर्स के बारे में भी तो देखो कि हमारी जो रिवर है वो कैसे फ्लो करती है और कितना पानी होता है उसमें।
इंडिया के मैप में जो वेस्टर्न घाट वाला एरिया है ना, वो वाटर डिवाइड करता है दोनों साइड में। मैं आपको मैप से दिखाती हूँ। देखिए ये वाला एरिया होता है वेस्टर्न घाट का, तो एक तरीके से वाटर डिवाइड का काम कर रहा है। इस साइड पानी है इसके और यहाँ पर ये रिवर है, तो एक तरीके से पानी को डिवाइड कर रहा है ना ये वेस्टर्न घाट वाला एरिया। तो ये जो वेस्टर्न घाट है वो वेस्टर्न कोस्ट पे, ये वेस्ट साइड है ना इंडिया का, तो यहीं पे देखो लाई कर रहा है ये। तो ये नॉर्थ से लेकर साउथ वाले एरिया तक फैला हुआ है पूरा। पेनिनसुला की जो मेजर रिवर्स हैं वो हम देखते हैं। देखो महानदी है और गोदावरी है, कृष्णा रिवर है ये, और कावेरी रिवर है ये। तो ये जितनी भी रिवर है ना वो ईस्ट साइड में जा रही है, तो इन्हें बोलेंगे हम ईस्टवर्ड रिवर्स हैं ये, क्योंकि ईस्ट की साइड में फ्लो हो रही है। देखो ईस्ट, अ, जो मैप में इंडिया का मैप है ये, इसकी ईस्ट साइड ये है पूरी और वेस्ट साइड हमें पता है ये है, तो ईस्ट साइड में जा रही है सारी रिवर। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए कि ईस्ट साइड में पेनिनसुलर रिवर जो है वो कौन-कौन सी है, तो आप नेम लिखना महानदी, गोदावरी, कृष्णा और ये कावेरी, क्योंकि देखो ईस्ट साइड में ही फ्लो हो रही है। और बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो रही है। देखो बे ऑफ बंगाल ये है ना, तो यहीं पर आकर सारी ये नदियाँ मिल रही हैं, तो इसमें मिक्स हो रही हैं ओशियन में यहाँ पर।
अगर बात करें वेस्ट साइड की कि वेस्ट की साइड कौन सी फ्लो हो रही है पेनिनसुलर रिवर, तो वो है नर्मदा। एक सेकेंड में आपको मैप से दिखाती हूँ। वो है ये नर्मदा, देखो वेस्ट की साइड जा रही है और तापी रिवर भी वेस्ट की साइड जा रही है। तो देखो ये वाली है ना नर्मदा और ये तापी रिवर है। वेस्ट में जाके दोनों रिवर एस्चुरीज बना रही है। एस्चुरीज मतलब होता है कि जब जो रिवर्स हैं वो ये जो सी होता है इसके वाटर से मिल जाए, तो यहाँ पर रिवर का जो पानी है वो सी में मिल रहा है, तो यहाँ पर ये एस्चुरीज फॉर्म कर रही है, इसे बोलते हैं एस्चुरीज। यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है कि the Narmada and the Tapi are the only long rivers which flow west and make estuaries. But जितनी भी पेनिनसुलर रिवर्स हैं उनका साइज़ बहुत छोटा होता है क्योंकि यहाँ पे पानी बहुत कम होता है, लेकिन जो हिमालयन वाली रिवर थी वो बहुत लॉन्ग होती है और क्योंकि उनमें पानी बहुत ज़्यादा होता है। अगर आपको अभी तक ये चैप्टर समझ में आया तो आप मुझे बताइए कि जो पेनिनसुलर रिवर्स है उसकी ईस्ट फ्लोइंग रिवर कौन सी है और वेस्ट फ्लोइंग रिवर कौन सी है। मैंने अभी आपको मैप से ही बताया। देखो अब वन बाय वन हम सारी पेनिनसुलर रिवर्स के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, जैसे कि नर्मदा बेसिन। तो जो नर्मदा रिवर है वो मध्य प्रदेश, जहाँ पे अमरकंटक हिल है ना मध्य प्रदेश में, वहाँ से राइज होती है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है ये अमरकंटक हिल, तो यहीं से नर्मदा रिवर होती हुई रिफ्ट वैली के साइड जाते जाते और ये सीधा अरेबियन सी में मिल जाती है। ये है अरेबियन सी और ये है हमारी नर्मदा रिवर।
नर्मदा रिवर जब रिफ्ट वैली से होते हुए निकलती है ना, तो बहुत ही सुंदर पिक्चर्स की लोकेशन यहाँ पे बोला गया है, मतलब बहुत ही प्यारा सीन नज़र आता है रिवर का। नर्मदा रिवर जब जबलपुर में पहुँचती है तो उसके आसपास बहुत प्यारे प्यारे अच्छे से मार्बल रॉक्स भी होते हैं और धुआंधार फॉल्स भी बनाती है ये। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि कौन-कौन मध्य प्रदेश में रहता है और किस-किस ने धुआंधार फॉल्स देखा है। नर्मदा रिवर को साफ़ करने के लिए भी काफ़ी सारी स्कीम्स बनाई गई हैं गवर्नमेंट के द्वारा, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है नमामि देवी नर्मदे। तो मध्य प्रदेश में जो रिवर है इसको कंजर्व करने के लिए, बचाने के लिए, जिससे कि लोग गंदा ना करें रिवर को। नर्मदा रिवर की जो ट्रिब्यूटरीज है वो बहुत छोटी-छोटी हैं और नर्मदा रिवर है ना मध्य प्रदेश से होते हुए गुजरात में जाती है।
नेक्स्ट द तापी बेसिन। तो तापी रिवर भी वेस्ट फ्लोइंग है, वेस्ट के साइड में फ्लो करती है।
मध्य प्रदेश में बैतूल डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे ना सतपुड़ा रेंजेस हैं, तो वहीं से राइज होती है तापी रिवर। अब देखो ये नर्मदा रिवर थी और ये है तापी रिवर। तो तापी रिवर नर्मदा रिवर के पैरेलल ही जा रही है, लेकिन ये छोटी है नर्मदा रिवर के कंपैरिजन में देखा जाए तो। और यहाँ पे ये कवर कर रही है three state, Madhya Pradesh, Gujarat and Maharashtra.
यहाँ पे जो कोस्ट के पास, ये जो वाटर का साथ वाला एरिया होता है ना, इसे कोस्ट बोलते हैं। तो यहाँ पे जो कोस्टल रिवर होती है ना, वो बहुत छोटी छोटी होती हैं, क्योंकि जाके सीधा वो सी में मिल रही हैं। तो यहाँ पे कुछ रिवर्स हैं जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, जैसे कि साबरमती, माही, तो यहाँ पर ही हैं वो साबरमती और माही। और दो रिवर और हैं जो कि हमारी साउथ वाले एरिया में हैं, वो भी वेस्ट फ्लोइंग है। यहाँ पे नेम मेंशन नहीं है, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ। देखो इस वाले एरिया में है पेरियार और भरतपुझा। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं कि जो तापी रिवर है वो कौन-कौन से स्टेट से होते हुए जाती है, जैसे कि मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र। और जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है वो और कौन-कौन सी है, जैसे कि साबरमती, माही, भरतपुझा और पेरियार। अब हम ईस्ट फ्लोइंग रिवर के बारे में देखेंगे वन बाय वन। तो फर्स्ट है द गोदावरी बेसिन। अब जो गोदावरी रिवर है वो पेनिनसुलर रिवर में जितनी भी रिवर्स हैं उन सब में लार्जेस्ट है।
ये हमें पता है कि ये वेस्टर्न घाट है, तो महाराष्ट्र में एक नासिक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे जो वेस्टर्न घाट का स्लोप है ना, यहाँ पर ये वाला एरिया, तो यहाँ से राइज होती है गोदावरी रिवर और राइज होने के बाद ये जाती है सीधा बे ऑफ बंगाल में। तो ये किस किस स्टेट को कवर करती है वो हम देखते हैं। तो हमने ये तो देख लिया कि ये महाराष्ट्र से राइज होती है और इसकी लेंथ होती है 1500 किलोमीटर, इतनी बड़ी होती है और ये बे ऑफ बंगाल में जाके ड्रेन करती है। इस रिवर का जो 50% है वो महाराष्ट्र वाले स्टेट में लाई करता है और ये मध्य प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश से होते हुए जाती है। अब गोदावरी रिवर इतनी लंबी है तो इसकी ट्रिब्यूटरीज भी ज़रूर होंगी। तो इसकी जो ट्रिब्यूटरीज है वो है पूर्णा, वर्धा, प्रणहिता, मंजरा, वेनगंगा, पेनगंगा। इन सभी ट्रिब्यूटरीज में से जो लास्ट की थ्री ट्रिब्यूटरीज है, मंजरा, वेनगंगा और पेनगंगा, ये बहुत बड़ी हैं। गोदावरी रिवर की लेंथ बहुत ज़्यादा है तो इस वजह से इसको दक्षिण गंगा भी बोला जाता है। नेक्स्ट द महानदी बेसिन। अच्छा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ महानदी वेस्ट फ्लोइंग है या फिर ईस्ट फ्लोइंग।
महानदी रिवर छत्तीसगढ़ से होते हुए, उड़ीसा से होते हुए बे ऑफ बंगाल में जाती है। ये और भी स्टेट्स को टच करती है, जैसे कि महाराष्ट्र और झारखंड को भी। यहाँ पे देखिए यही बताया हुआ है कि जो महानदी रिवर है वो छत्तीसगढ़ से राइज होती है और धीरे धीरे करके उड़ीसा से होते हुए बे ऑफ बंगाल में चली जाती है। महानदी रिवर की जो लेंथ है वो है 860 किलोमीटर और इस रिवर का जो पानी है वो महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा स्टेट शेयर करती हैं, मतलब इस स्टेट से होते हुए जाता है महानदी रिवर का पानी। Next the Krishna basin. Krishna river Mahabaleshwar, Maharashtra में है महाबलेश्वर, यहाँ से राइज होते हुए बे ऑफ बंगाल में जाती है और इसकी लेंथ है 1400 किलोमीटर और इसकी ट्रिब्यूटरीज भी हैं, जैसे कि तुंगभद्रा, देखो यहाँ पे लिखा है ना तुंगभद्रा यहाँ से जा रही है। और भी काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरीज है जो कि इस मैप में मेंशन नहीं है, जैसे कि
कोयना, घटप्रभा, मूसी, भीमा। कृष्णा वाटर देखो कौन कौन से स्टेट से होते हुए जाती है वो हम देखेंगे। एक तो महाराष्ट्र जहाँ से राइज होती है, फिर कर्नाटका, उसके बाद फिर ये आंध्र प्रदेश में आते हुए फिर बे ऑफ बंगाल में चली जाती है। बे ऑफ बंगाल ने हमारा ये वाला एरिया है पूरा, देखो लिखा है ना बे ऑफ बंगाल, तो जितना भी यहाँ पे वाटर है पूरा बे ऑफ बंगाल ही बोलेंगे इसको। तो कृष्णा बेसिन की जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो इंपॉर्टेंट है, जैसे कि तुंगभद्रा, कोयना, घटप्रभा, मूसी, भीमा, ये आपको लर्न करनी पड़ेगी, एग्जाम में भी आ सकती है। द कावेरी बेसिन, अब हम कावेरी रिवर के बारे में देखेंगे। कावेरी रिवर ब्रह्मगिरी रेंज से राइज होती है, मैं आपको मैप में दिखाती हूँ। तो हम इस तरीके से बोल सकते हैं कि जो वेस्टर्न घाट है उस वहाँ पर ब्रह्मगिरी रेंज है, वहाँ से होते हुए ये साउथ ऑफ तमिलनाडु, तमिलनाडु के साउथ में एक कुड्डालोर एक जगह है, वहाँ पे होते हुए फिर ये बे ऑफ बंगाल में जाती है। इसकी टोटल लेंथ है 760 किलोमीटर और जो इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं वो है अमरावती, भवानी, हेमवती और कबीनी। इस रिवर का जो वाटर है वो कर्नाटका से होते हुए, केरला से होते हुए फिर तमिलनाडु में जाता है। तो थ्री स्टेट्स हैं जिससे होते हुए इसका वाटर जाता है, कर्नाटका, केरला एंड तमिलनाडु। तो इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं अमरावती, भवानी, हेमवती, कबीनी, तो ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और कौन कौन से स्टेट से शेयर होती है ये भी पूछ सकते हैं एग्जाम में। कावेरी रिवर ना सेकंड बिगेस्ट वाटरफॉल बनाती है इंडिया में। अच्छा, फर्स्ट का नाम बताओ। फर्स्ट का देखो जॉग फॉल है, लेकिन अब मुझे ये बताओ कि वो कौन से स्टेट में है। तो इस फॉल को बोला जाता है शिव समुद्रम फॉल्स, ठीक है। ये जो सेकंड बिगेस्ट वाटरफॉल बन रही है, इससे हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट की जाती है और ये जो इलेक्ट्रिसिटी है वो शेयर होती है मैसूरू, बेंगलुरु और कोलर गोल्ड फील्ड में। इन मेजर रिवर्स के अलावा और भी काफ़ी सारी छोटी छोटी रिवर्स हैं जो कि ईस्ट फ्लोइंग है, जैसे कि Damodar, Brahmani, Baitarani, Subarnarekha. Do you know में लिखा है कि हमारे पूरे वर्ल्ड में 70% वाटर है और 70% वाटर में से भी जो 97% वाटर है ना वो सॉल्ट वाटर है, मतलब पीने लायक नहीं है। बाकी का बचा 3% तो वो है फ्रेश वाटर, और उसमें से भी आधे से ज़्यादा तो आइस वगैरह में ही, जो जैसे कि माउंटेन में आइस वगैरह होती है उसमें ट्रैप्ड होता है। तो बचा मुश्किल से एक तरीके से वन परसेंट, वन से भी बहुत कम वाटर होता है जो पीने लायक होता है। तो अब आप समझ लो कि वाटर की शॉर्टेज कितनी ज़्यादा है। अब हम पढ़ेंगे लेक्स के बारे में। आपने वैली ऑफ कश्मीर का नाम तो सुना होगा, वहाँ पे फेमस डल लेक है और यहाँ पे ना जो टूरिस्ट हैं उनको ही काफ़ी सारी चीज़ें अट्रैक्ट करती है, जैसे कि हाउस बोट्स, शिकारास। तो जो टूरिस्ट है ना वो यहाँ पर बोटिंग करने आते हैं, स्विमिंग के लिए आते हैं, वाटर गेम्स खेलने आते हैं। तो जो लेक होता है वो काफ़ी अच्छा स्पॉट होता है एक टूरिस्ट के लिए। आप खुद ही इमेजिन करिए कि अगर श्रीनगर, नैनीताल और भी काफ़ी सारी जो जगह है जहाँ पे लेक है, अगर लेक हो ही ना तो फिर जो टूरिस्ट है वो कैसे आएंगे वहाँ पर? कोई अट्रैक्ट ही नहीं होगा, कोई जाएगा ही नहीं वहाँ पर।
तो लेक्स की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है टूरिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से, और भी काफ़ी सारे इसके यूजेस हैं, अभी हम आगे देखेंगे। अच्छा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए क्या आप किसी लेक पर गए हैं क्या? यहाँ पे देखो पिंक बॉक्स में दिया हुआ है कि जब लेक्स बहुत बड़ी-बड़ी हो जाती हैं तो फिर वो सी बन जाती है, जैसे कि Caspian Sea, Dead Sea. India में बहुत सारी लेक हैं और उनके साइज़ भी डिफरेंट डिफरेंट है, कोई बड़ी है कोई छोटी है। तो कुछ जो लेक्स होती है वो परमानेंट होती हैं, उसमें पूरे साल भर पानी भरा रहता है, लेकिन कुछ जो होती है वो रेनी सीजन में ही भरती हैं, उन्हें बोला जाता है सेमी एरिड, मतलब कि कभी पानी होता है उनमें कभी नहीं होता है, क्योंकि वो रेन पे डिपेंड करती है। कुछ लेक्स में ग्लेशियर और आइस शीट से वाटर आता है। ग्लेशियर उन्हें बोला जाता है जो बर्फ़ वाले, आइस वाले जो माउंटेन होते हैं ना, उसमें से जब आइस मेल्ट होती है तो फिर इस लेक में पानी आता है। और कुछ जो लेक्स हैं उसमें वाटर आता है विंड और रिवर की हेल्प से। अब तो आपको पता चल गया होगा कि जो लेक्स है उनमें वाटर कहाँ कहाँ से आता है। अब देखो लेक्स बनते कैसे हैं, जैसे कि यहाँ से वाटर आ रहा है, अब ये मेंडर, मेंडरिंग बन रहा है, देखो यहाँ, यहाँ पर, तो अब ये मेंडरिंग बनते बनते अब ये कुछ जगह को ये छोड़ दिया इस वाटर ने, ठीक है, यहाँ से चले गए। अब यहाँ से वाटर जा रहा था ना, फिर ये वाटर यहाँ से जाएगा, तो अब धीरे धीरे कर कर कुछ जो यहाँ यहाँ वाला एरिया होगा वो सूख जाएगा, तो कुछ ऐसा बन जाएगा। तो इस एरिया ने, अ, रिवर को छोड़ दिया है, टच नहीं है रिवर से, तो अलग से ही वाटर बन गया ना यहाँ पर, तो ये हो गया लेक, और इसे बोलते हैं हम ऑक्सबो लेक्स। और जो स्पिट्स और बार्स होते हैं वो लैगून फॉर्म करते हैं कोस्टल एरिया में। यहाँ पे एग्जाम्पल बताए हैं कुछ लेक के, जैसे Chilka lake, Pulicat lake, Kolleru lake. कुछ लेक्स जो होते हैं वो सीजनल होते हैं, जैसे कि सांभर लेक राजस्थान में है ये, क्योंकि यहाँ पे कभी पानी होता है कभी नहीं होता है, और यहाँ का जो वाटर होता है वो बहुत सॉल्टी होता है, इस वजह से ना यहाँ से ना हम, अ, जो नमक होता है, जो सॉल्ट होता है वो भी लेते हैं।
ज़्यादातर लेक में जो फ्रेश वाटर होता है वो हिमालयन रीजन की वजह से होता है, क्योंकि जो हिमालयन रीजन है वो ग्लेशियल ओरिजिन है, वहाँ पे ग्लेशियल है, तो जो आइस होती है हिमालय पे वो मेल्ट होके रिवर और लेक में मिल जाती है, तो वो बहुत फ्रेश होता है वो वाला पानी। इन अदर वर्ड्स, अगर दूसरे शब्दों में देखा जाए तो जो हिमालय है वहाँ पे ग्लेशियल है, मतलब एक तरीके से बर्फ़ जमी हुई है। अब वो जो बर्फ़ है वो धीरे धीरे करके नीचे खिसकती हुई आएगी और गड्ढों में जम जाएगी। फिर जो स्नो है, जो भी बर्फ़ है, आइस है, स्नो है, जब वो मेल्ट होगी, पिघलेगी, तो वो उस गड्ढे में एक तरीके से पानी भर जाएगा, तो वो लेक का फॉर्म ले लेती है। तो इस तरीके से जो ग्लेशियर्स हैं वो लेक में पानी दे पाते हैं, ग्लेशियर की वजह से लेक में पानी आ पाता है। कुछ लेक जो है वो टेक्टोनिक एक्टिविटीज़ की वजह से बनते हैं, जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल बताया गया है द वुलर लेक, ये जम्मू एंड कश्मीर में है। तो देखो टेक्टोनिक मतलब होता है, जैसे कि यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ, ये जैसे कि ज़मीन है कोई भी, ठीक है, तो अब ये बीच में से क्रैक हो रही है, ये वाला एरिया है पूरा और ये बीच में से क्रैक हो गया। अब ये क्रैक हुआ है तो यहाँ पर ये बीच में स्पेस बचेगा। अब ये जो स्पेस बचेगा तो यहाँ पे पानी भरता जाएगा। अब पानी भरेगा तो वो लेक बनते जाएंगे। तो इस तरीके से लेक बनता है। तो अगर किसी भी क्रैक की वजह से कुछ कोई भी गड्ढा बनता है, उसमें लेक बनता है, तो उसे हम बोलते हैं tectonic activity. It is the largest fresh water lake in India. और भी काफ़ी सारे लेक हैं जिसमें फ्रेश वाटर होता है, जैसे कि डल लेक, भीमताल लेक, नैनीताल, लोकताक, बारापानी। लोकताक लेक की यहाँ पे इमेज भी दी हुई है, देखो। अपार्ट फ्रॉम नेचुरल लेक्स, अब कुछ लेक ऐसे होते हैं जो कि नेचुरल नहीं होते, जो डैम की वजह से बनते हैं। अब डैम हमें पता है कि जो इलेक्ट्रिसिटी होती है उसको भी जनरेट करती है, तो इस तरीके से जो डैम से लेक बनते हैं उससे भी हम इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर सकते हैं, हाइडल पावर जनरेशन हो सकता है उससे भी। जैसे कि यहाँ पे एक बताया गया है Guru Gobind Sagar Bhakra Nangal project.
Lakes are of great value to human beings. अब देखो जो लेक्स हैं वो किस तरीके से हेल्प करते हैं हम लोगों की। एक तो वो रिवर में जो फ्लो होता है उसको रेगुलेट करते हैं, और जब हैवी रेन आती है तो वो फ्लड से हमें प्रिवेंट करते हैं। और ड्राई सीजन में देखा जाए तो वो वाटर का जो फ्लो होता है उसको मेंटेन करके रखते हैं, जिससे कि अगर पानी की कमी हो तो हम लोग लेक से जाके ले लें पानी। लेक से हम हाइडल पावर मतलब इलेक्ट्रिसिटी को भी जनरेट कर सकते हैं, और ये क्लाइमेट को भी मॉडरेट करके रखता है। जैसे आप लेक के आसपास बैठेंगे ना तो आपको बहुत मॉडरेट क्लाइमेट लगेगा, ना ज़्यादा गर्मी लगेगी ना ज़्यादा सर्दी लगेगी, बहुत अच्छा सा क्लाइमेट होता है। और ये एक्वेटिक इकोसिस्टम को भी मेंटेन करके रखता है, मतलब जो फिशेज़ वगैरह होती हैं वो उस लेक के जो पानी में आराम से रह पाती हैं। और नेचुरल ब्यूटी को भी एनहेंस करता है, क्योंकि देखो लेक के आसपास कितना अच्छा लगता है ना, बहुत नेचुरल ब्यूटी टाइप लगता है। और टूरिज्म के लिए भी काफ़ी अच्छा है ये, रिक्रिएशन मतलब इंजॉयमेंट के लिए भी बहुत अच्छा है ये। तो अगर आपको कभी भी मौका मिले तो आप भी लेक में घूम कर आना। Role of rivers in the economy. अब देखो जो रिवर है उसकी बहुत फंडामेंटल मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है ह्यूमन हिस्ट्री को भी देखा जाए तो, क्योंकि पहले के टाइम पे क्या होता था, जितने भी लोग रहते थे वो सारे रिवर के आसपास ही रहते थे, क्योंकि देखो वो एक तरीके से हमारा नेचुरल रिसोर्स है, हमें वाटर मिल रहा है अगर हम पानी के पास में रहेंगे तो। तो लोग जो है ना वो सेटलमेंट मतलब कि रहना पसंद करते थे वाटर के आसपास ही, और जितनी बिग सिटीज़ होती थी वो सारी रिवर के आसपास ही सेटल होती थी। जैसे कि आप अब आज के टाइम पे भी देख सकते हो, जो भी बिग सिटी है वो रिवर के आसपास ही होती हैं। रिवर्स जो है वो इरिगेशन सिंचाई के लिए और नेविगेशन मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाना होता है तो उसके लिए, हाइड्रो पावर जनरेशन मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी से ही होता है सब कुछ। अगर बात करें इंडिया की तो एग्रीकल्चर एक मेजर सोर्स है लाइवलीहुड जीने का। तो अब एग्रीकल्चर के लिए पानी भी चाहिए, और पानी चाहिए तो हमें रिवर भी आसपास चाहिए ही होगी जिससे कि हम पानी ईजिली ले सके।
रिवर पॉल्यूशन, अब देखो जो वाटर होता है उसकी डिमांड हर जगह है, चाहे डोमेस्टिक, चाहे घर की बात करो, चाहे म्युनिसिपल, चाहे इंडस्ट्रियल या फिर एग्रीकल्चर की। तो पानी तो हर जगह चाहिए। अब पानी हम ज़्यादा यूज़ करेंगे तो फिर रिवर में तो कम हो जाएगा ना वाटर। यहाँ पे देखो लिखा भी है कि अगर हम ड्रेन आउट करेंगे इतना सारा रिवर से वाटर तो वहाँ का जो वॉल्यूम है पानी का वो कम हो जाएगा। अब एक प्रॉब्लम तो ये है कि जो रिवर है उसमें से पानी कम होता जा रहा है क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं पानी का। दूसरी साइड एक और प्रॉब्लम है कि जो रिवर है उसके पानी को गंदा किया जा रहा है, जैसे कि इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स, मतलब कि जो इंडस्ट्री होती है उसमें से जितना भी कचरा निकलता है, जितनी भी गंदगी निकलती है वो सारा रिवर में जा रहा है, इस वजह से रिवर गंदी होती जा रही है। और अनट्रीटेड सीवेज, मतलब कि जो भी कूड़ा करकट है उसको रिवर में ही डाल रहे हैं, तो इससे रिवर और ज़्यादा गंदी हो रही है। इसकी वजह से जो वाटर की क्वालिटी है वो तो ख़राब हो ही रही है, बल्कि जो वाटर की सेल्फ क्लींजिंग कैपेसिटी है वो भी ख़राब हो रही है। सेल्फ क्लींजिंग कैपेसिटी मतलब कि जो रिवर है वो बहते बहते आगे जा जाते जाते ना वो अपने आप को खुद ही साफ़ कर लेती है। कूड़ा करकट एक तरफ हो जाता है, पानी साफ़ होता चले जाता है, लेकिन इतना ज़्यादा कूड़ा करकट है कि वो अपने आप को साफ़ ही नहीं कर पा रही है। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल बताया हुआ है कि जो गंगा रिवर है ना वो 20 किलोमीटर तक फ्लो होते होते जितना भी पॉल्यूशन है उसको डाइल्यूट ख़त्म कर देती है और एसिमिलेट कर लेती है। बट जो सिटीज़ हैं वो इतनी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही हैं, जो अर्बनाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन, ये सब चीज़ें इतनी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है कि जो गंगा रिवर है वो अपने आप को पॉल्यूशन फ्री कर ही नहीं पा रही है, अपनी रिवर के पानी को ठीक कर ही नहीं पा रही है, क्योंकि अब इतना ज़्यादा कूड़ा करकट हो रहा है, आसपास जितना भी है रिवर के लोग अपना घर बसा रहे हैं तो वो कूड़ा करकट डाल रहे हैं। रिवर को साफ़ करने के लिए काफ़ी सारे एक्शन प्लान्स भी चले हैं। क्या आपने किसी एक्शन प्लान के बारे में सुना है? देखो यहाँ पर ये बॉक्स में दिया हुआ है Ganga action plan. Ganga action plan बनाया गया जिससे कि जो गंगा रिवर है उसको साफ़ किया जाए। ऐसे ही हमारी कंट्री में काफ़ी सारे एक्शन प्लान बनाए गए हैं रिवर को साफ़ करने के लिए, क्योंकि अगर रिवर में पानी गंदा होगा तो अगर वो गंदा पानी अगर हम पियेंगे तो हमारी हेल्थ पे अफेक्ट पड़ेगा, ठीक है, हम बीमार पड़ जाएंगे। तो हमारे लिए भी फ्रेश वाटर बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप किसी को देखें वाटर को गंदा करते हुए तो आपको उसी टाइम एक्शन लेना है और उसको मना करना है कि पानी को गंदा ना करें। यहाँ पे कुछ एमसीक्यूज दिए हुए हैं, जैसे कि in which of the following states the Wular lake located. तो ये भी हमने देखा था, इसका आंसर मैं आपको बता देती हूँ, बाकी क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। देखिए इसका आंसर है डी, जम्मू एंड कश्मीर। अब जो नेक्स्ट है उसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, second, third, fourth and fifth MCQ का।
तो चैप्टर हो गया है हमारा finish. If you have any doubt write it down in the comment section and please like my video and share with your friends. Thank you.